हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं POTEBABA का दूसरा भाग। इधर अपनी इच्छाओं को पूरा करने की परेशानी भी उसे और व्याकुल कर रही है। अब आगे बढ़ें। मोमो जिनकी बाहें थामे लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा जिस जगह पहुंचे वो समुद्र के बीचों बीच ज़मीन का थोड़ा सा उभरा हिस्सा था। टापू भी कह सकते हैं उसे, परंतु वो मात्र एक किलोमीटर से ज़्यादा बड़ा नहीं था। समुद्र की लहरें किनारे पर बड़े बड़े पत्थरों से टकरा रही थी, पानी की आवाज़ें उभर रही थी। ठंडी नम हवा थी, धूप थी परंतु बेअसर थी। सपन, लक्ष्मण दास कह उठा, वाह कितना खूबसूरत नज़ारा है सच में। सपन चड्ढा समुद्र निहारता कह उठा, हम कितनी अच्छी जगह आ पहुँचे, मुझे तो भूख लग रही है। दोनों फौरन पलटे। पीछे मोमो जिन खड़ा था। दोनों की खुशी हवा हो गई। ये साला हमारा पीछा कब छोड़ेगा? ऐसा मत कहो, मैं अब तुम्हारे भरोसे हूँ। मोमो जिन ने गहरी सांस ली। हमारे भरोसे? जब से मेरे भीतर किसी ने इच्छाएं जगा दी हैं तब से मैं ना तो जिन रहा हूँ ना इंसान। जथूरा द्वारा भेजा गया हूँ कि तुम दोनों पर काबू रखूँ और काम लेता रहूँ, लेकिन तेरे को हम कई दिनों से सह रहे हैं। पहले तू कहता था कि हमें नंगा करके सड़कों पर घुमाएगा। जब से तेरे में इच्छाएं जागी हैं तब से तूने अपनी मांगों से हमें पागल कर दिया है। एक मिनट भी चैन से नहीं बैठने दिया। लक्ष्मण दास गुस्से से बोला। लक्ष्मण, सपन ने टोका, क्या है? अब चिंता की कोई बात नहीं, यहाँ इस टापू पर ही हमें क्या तंग करेगा। ये बात भी ठीक कही तूने। यहाँ किसी को बताना मत कि मुझ में इच्छाएं जग गई हैं, मोमो जिन बोला, वरना जथूरा मुझे मार देगा। मार दे? ऐसा मत कहो, मैं मर गया तो जथूरा मेरी जगह पर लोमा जिन को भेज देगा। लोमा तो वैसे ही बहुत अकड़ू है, वो बाद में बात करता है, पहले सिर पर चपत मारता है। तुम गंजे हो जाओगे। कहाँ फंस गए? मुझे भूख लगी है। इतनी जल्दी तुम्हें भूख लग गई? जल्दी कहाँ, मैं तुम दोनों को मुंबई से पलों में यहाँ ले आया हूँ। मेहनत करूँगा तो भूख भी लगेगी। इंसानों को भी तो मेहनत के बाद भूख लगती है, मुझे भी लग रही। मोमो जिन कहते कहते रुका और सिर एक तरफ करके इस तरह हिलाने लगा जैसे किसी की बात सुन रहा हो। इस दौरान उसकी आंखें बंद हो गई थी। करीब मिनट भर यही स्थिति रही, फिर सिर सीधा करते बोला, जथूरा के सेवकों के नए आदेश दिए हैं। नए आदेश? सपन चड्ढा ने मुसीबत भरे ढंग से उसे देखा। हाँ, हमें उस तरफ जाना होगा। वहाँ पेड़ों के पीछे देवराज चौहान और मोना चौधरी बेहोश पड़े हैं। उनके साथ के लोग भी वहाँ बेहोश हैं। उनमें जो जगमोहन है वो कालचक्र का ही हिस्सा है, मखानी है वो। तो हमें क्या करना है? हमें उन्हें चैन से नहीं रहने देना, उनमें झगड़ा कराना है कि वो चैन से ना रह सके। परंतु ये सब तो दिखावा है, हम कुछ नहीं करेंगे। जथूरा का काम करने का मेरा मन नहीं होता। जब से मेरी इच्छाएं जगी हैं मैं अपने लिए कुछ करना चाहता हूँ। सुनो, यहाँ जलेबी मिल सकती है? जलेबी? लक्ष्मण दास ने बुरा सा मुंह बनाया। हाँ, मीठा खाने का मन हो रहा है, परंतु मैं जानता हूँ कि इस वीरान टापू पर ऐसा कुछ नहीं मिलेगा खाने को। चलो मखानी से बात करनी है, इससे पहले कि उन सबको होश आए। ध्यान रखें, मखानी के सामने तुम लोग मेरे सामने इस तरह रहोगे कि जैसे मेरे गुलाम हो। नहीं, ऐसा नहीं करेंगे हम। समझा करो यार, दिखावा ही तो करना है, वरना मखानी ने रिपोर्ट आगे भेज दी कि मोमो जिन पर मुझे शक है तो मशीनों पर बैठे जथूरा के सेवक फ़ौरन मशीनों द्वारा मेरी तारों को चेक करेंगे और उन्हें पता लगते देर नहीं लगेगी कि मेरे में इच्छाएं जाग गई हैं। वो मुझे फ़ौरन मार देंगे। उसके बाद तुम्हारे लिए लोमा जिनको भेज देंगे जो बाद में बात करेगा और सिर पर चपत पहले।
ठीक है ठीक है, दिमाग मत खा। तूने हमसे वादा किया था कि मौका मिलते ही हमें आज़ाद कर देगा। वादा याद है? याद ही नहीं रखना, कुछ करना भी है हमें आज़ाद कराने के लिए। ज़रूर करूँगा। अब एक काम और करो। क्या? बोलो, जथूरा महान है। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा ने मोमोजिन को घूरा। कह दो यार। मोमोजिन खुशामद भरे स्वर में बोला, इधर तुम ये कहोगे तो उधर मेरे खाते में चढ़ जाएगा कि मोमोजिन का काम ठीक चल रहा है। मेरा भला होगा ये कह दोगे। तुम बहुत कमीने हो, जो भी कहो, परंतु एक बार कह दो कि जथूरा महान है। तेरी हमारी ज़्यादा पटने वाली नहीं, सपन चड्ढा ने चेतावनी भरे स्वर में कहा। जितना समय निकलता है वो तो निकाल, फिर की फिर देखेंगे। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा की नज़रें मिली। कह दो यार, जथूरा महान है। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा ने एक ही स्वर में कहा, जान बची। मोमोजिन ने गहरी सांस ली। आओ उस तरफ चलते हैं, वहाँ कालचक्र का हिस्सा मखानी मौजूद है। ये कौन है? लक्ष्मण दास ने पूछा। पूछ मत, बहुत बड़ा हरामी है, मोमोजिन बोला। तुझसे भी बड़ा? मुझ जैसे शरीफ को क्यों बदनाम करते हो? मौज तो मखानी ले रहा है, मोमोजिन क्या उठा। तीनों वहाँ से आगे बढ़े और चलते हुए इस जगह को पार करके वहाँ पहुँचे जहाँ उन्हें हरियाली और पेड़ नजर आ रहे थे। चट्टानों से टकराने की लहरों की आवाज़ यहाँ भी स्पष्ट सुनाई दे रही थी। कुछ आगे बढ़े कि सपन चड्ढा ठिठक कर कह उठा, ये क्या? लक्ष्मण दास भी ठिठका। सामने पेड़ों के बीच काफ़ी बड़ी खुली जगह थी। वहाँ घास भी थी और पहाड़ी पत्थर भी बिखरे हुए थे, जहाँ कई लोग बेहोश पड़े नजर आ रहे थे। आसमान में सूरज के सामने बार बार बादलों के टुकड़े आ जाते थे, जिसकी वजह से नीचे कुछ देर के लिए छाया हो जाती थी। मोमोजिन ने अपनी चोंचदार नोक में बड़ी नथनी को छुआ। दोनों को देखा, बहुत सारे लोग बेहोश हैं यहाँ। ये देवराज चौहान, मोना चौधरी उनके साथी हैं, मोमोजिन ने कहा। देवराज चौहान ने मुझे यहाँ तुम्हारे साथ देख लिया तो वो मुझे छोड़ेगा नहीं, लक्ष्मण दास बोला। क्यों? मोमोजिन बोला। क्योंकि हम तुम्हारे साथ हैं। तुम्हारे कहने पर हम देवराज चौहान और मोना चौधरी का झगड़ा करा रहे थे। ये बात सबको मालूम हो चुकी है। एक बार तो इन लोगों ने हमें छोड़ दिया, परंतु अब वो देख लक्ष्मण। लक्ष्मण दास ने नज़र घुमाई। मोमोजिन ने भी उधर देखा। जगमोहन एक तरफ से चला आ रहा था। सावधान, मोमोजिन धीमे स्वर में बोला, इसके सामने यही जाहिर करना है कि तुम दोनों मेरे गुलाम हो। ये कालचक्र का हिस्सा मखानी है, सतर्क रहना इसके सामने। सपन चड्ढा और लक्ष्मण दास की नज़रें मिली। जगमोहन यानी मखानी पास आया और मुस्कुराकर मोमोजिन से बोला, मुझे पहचानते हो? हाँ, खबर मिल गई है मुझे तुम्हारे बारे में, तुम मखानी हो। सही कहा, अब जगमोहन के रूप में हो। मोमोजिन ने अपनी अकड़ कायम रखी। हाँ, इस बात को कोई नहीं जानता। ये दोनों तुम्हारे गुलाम हैं? मखानी ने लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा को देखा। पक्के गुलाम है, जो मैं कहूँगा वही करेंगे दोनों। देखो। फिर मोमोजिन दोनों से बोला, कहो जतूरा महान है। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा की नज़रें मिली। बोलो। मोमोजिन को लगा कि दोनों उखड़ने लगे। जतूरा महान है, दोनों ने एक साथ कहा। मोमोजिन की जान में जान आई। उसने मुस्कुराकर मखानी से कहा, देखा तुमने, मेरे एक इशारे पर बंदर की तरह नाचते हैं, इनकी लगाम मेरे हाथ में है। ये तो अच्छी बात है, मखानी बोला। कुछ ही देर में इन सब लोगों को होश आ जाएगा। मैं जगमोहन के रूप में देवा के साथ ही रहूँगा। क्या तुम जानते हो कि यहाँ हम सब ने क्या करना है?
देवा और मिन्नो का झगड़ा कराना है, मोमोजिन ने कहा। खूब। तुम्हें किससे आदेश मिलते हैं मोमोजिन? जथूरा के सेवक मशीनों पर बैठे हैं, वही हालातों पर नज़र रखते हैं। मुझे बताते हैं कि मुझे क्या करना है। हम दोनों का मकसद एक ही है। क्यों ना होगा? आखिर हमारा मालिक भी तो एक ही है। यहाँ पर मेरी एक साथिन भी मिलेगी, कमला रानी नाम है उसका। वो किस रूप में? मोमोजिन ने पूछा। मैं नहीं जानता, परंतु इस वक्त वो इनमें नहीं है। जब वो आएगी तो मैं बता दूँगा। इस जगह पर कौन रहता है? मोमोजिन ने पूछा। मैं नहीं जानता, मैं ये जगह देख नहीं पाया। अभी अभी हमारा बातें करना ठीक नहीं है, इन लोगों को होश आने वाला है, मुझे भी बेहोश होने का ड्रामा करना है। इन दोनों से भी कह दो कि ऐसे ही करें। मैं मैं क्या करूँ? तू तो जिन्न है, तू बेहोश नहीं हो सकता, आराम से एक तरफ़ बैठ जा। मोमो जिन लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा से क्या उठा, चलो चलो, उधर चलो, ज़मीन पर ऐसे लेट जाओ जैसे बेहोश हो, दूसरे होश में आए तो तुम भी उठ बैठना। मोमो जिन दोनों के साथ आगे बढ़ गया। तभी मखानी के कानों में शौरी की फुसफुसाहट पड़ी। मखानी, ओह शौरी। मखानी एकाएक बेचैन स्वर में बोला, कमला रानी कहाँ है? तू तो कमला रानी के बिना एक पल भी नहीं रह सकता। मुझ बूढ़े को तूने जवान बना दिया, वरना बूढ़ा होते हुए तो तरसता था औरतों को देखकर। अब तो औरतों को भोगने की उम्र है मेरी। दिल तो करता है कि हर वक्त कमला रानी के साथ। ये काम का वक्त है मखानी। कानों में शौरी की फुसफुसाहट पड़ी। काम तो कर ही रहा हूँ, तेरे को देवा और मिन्नों में झगड़ा कराना है। शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ रही थी। करा दूँगा, आसान नहीं है ये काम। सब लोग इस बारे में सतर्क हैं कि ये नहीं झगड़ेंगे। ये मेरे पे छोड़, मैं झगड़ा करा दूँगा। कमला रानी के बारे में बता, वो भी तेरे को मिलेगी। कब? जल्दी। इंतज़ार कर, बेसब्र मत बन। ठीक है। मकानी ने गहरी सांस ली। कुछ ही देर में सबको होश आ जाएगा। मत भूलना कि तू जगमोहन के रूप में इस वक्त तेरे में वो हर चीज़ डाल रखी है जो जगमोहन में, परंतु बीती बातों की वजह से देवा तेरे से ढेरों सवाल पूछेगा। कैसे सवाल? तूने ही तो देवा के सिर पर डंडा मारकर बेहोश किया था। ये सब विस्तार से जानने के लिए पढ़े राजा पॉकेट से प्रकाशित अनिल मोहन का पूर्व प्रकाशित उपन्यास जथूरा। भूला नहीं हूँ। देवा कई तरह के सवाल करेगा तेरे से, मैं सब संभाल लूँगा। तेरे को मेरे पर विश्वास नहीं रहा। पूरा भरोसा है तुझ पर। शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। जग्गू तो यहाँ नहीं आ सकेगा अब, वो तो कालचक्र के भीतरी हिस्से में फंसा पड़ा है। गुलचंद भी उसके साथ है। फिर तो वो बचने वाला नहीं। सच में नहीं बचेगा। कालचक्र उनमें से किसी को छोड़ने वाला नहीं। तेरे को पता है मैंने और कमला रानी ने तुम लोगों के साथ पूर्व जन्म में जाने का फैसला कर लिया? हाँ, भौरी ने बताया था। काम पे काम के वक्त ये बातें मत कर। शौरी की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। उनके होश में आने का समय हो गया। मैं फिर आऊँगा। उसके बाद मखानी के कानों में कोई आवाज़ नहीं पड़ी। सोचो में डूबा मखानी बेहोश पड़े उन सबके बीच जा पहुंचा। उधर मोमो जिन ने खुद को तीन इंच का बना लिया था कि उसे देखे नहीं और एक झाड़ी में जाकर बैठ गया था। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा इस तरह जा लेटे थे कि जैसे बेहोश हों। नगीना के होंठों से कराह निकली। शांत पड़ा उसका शरीर हिला। बंद पल के कापी फिर आंखें खुल गईं। चंद पल वो खुली आंखों से आसपास देखती रही। उसे एक दो और दिखे जो बेहोश पड़े थे। नगीना ने सिर को तीव्र झटका दिया तो एकाएक बीती सोचें उसके मस्तिष्क में उतरती चली गईं। उस शाम वो बहुत खुश थी। देवराज चौहान और जगमोहन बंगले पर आ रहे थे। डिनर तैयारी कर रही थी वो खुशी खुशी।
नौकरानी सत्या के साथ की तभी बैल बजी। बाहर जाकर देखा तो मोना चौधरी को खड़े देखा। उसे मोना चौधरी का अपने यहाँ आना पसंद नहीं आया। चंद बातों के पश्चात मोना चौधरी ने उसे चालाकी से बेहोश कर दिया। वो मोना चौधरी नहीं, कमला रानी थी। इन बातों को विस्तार से जानने के लिए पढ़ें जथूरा। उसके बाद क्या हुआ, नगीना को नहीं मालूम। अब होश आया तो खुद को यहाँ पाया। नगीना उठ खड़ी हुई। शरीर में कमज़ोरी महसूस कर रही थी। वो नहीं जानती थी कि कितनी देर बेहोश रही। आगे बढ़कर रुस्तम राव के पास पहुँची। उसे भी बेहोश पाया। फिर मोना चौधरी के पास पहुँची, वो औंधी पड़ी थी। सीधा किया तो मोना चौधरी को वहाँ देखकर चौंकी। वो भी बेहोशी की अवस्था में। उसके बाद पारसनाथ, महाजन, बांकेलाल राठौर, जगमोहन यानी मखानी, लक्ष्मण दास, सपन चड्ढा और देवराज चौहान को वहाँ बेहोशी की हालत में देखा। देवराज चौहान को वहाँ पाकर उसे राहत मिली, परंतु उसे बेहोश देखकर बेचैन भी हुई। नगीना ने देवराज चौहान को होश में लाने की चेष्टा की, परंतु कोई फ़ायदा नहीं हुआ। समुद्र की लहरों के चट्टानों से टकराने की आवाज़ें नगीना को सुनाई दे रही थी। वो पानी लाकर यहाँ पड़े बेहोशों के शरीर पर डालना चाहती थी, परंतु पानी लाने के लिए कोई बर्तन वगैरह उसके पास ना था। अभी वो इसी उलझन में फंसी थी कि जगमोहन के होठों से कराह निकली। नगीना फ़ौरन उसके पास आ पहुँची। जगमोहन जगमोहन! नगीना ने उसके गाल थपथपाए। जगमोहन यानी मखानी ने आँखें खोल दी। शुक्र है कि तुम्हें होश आ गया। नगीना क्या उठी? भाभी, जगमोहन ने कहा और उठ बैठा। तुम यहाँ? हम कहाँ हैं? जगमोहन ने आसपास देखा। मैं नहीं जानती, मुझे भी अभी अभी होश आया, नगीना बोली। देवराज चौहान कहाँ हैं? उधर, वो उधर बेहोश पड़े हैं। यहाँ मोना चौधरी, पारसनाथ, महाजन, बाकी रुस्तम भी हैं। दो लोग और भी हैं जिन्हें मैं नहीं पहचानती, नगीना ने परेशान स्वर में कहा। ओह, ये सब कालचक्र का किया है वो। तभी उनके कानों में मोना चौधरी की कराह पड़ी। नगीना ने उस तरफ़ सिर घुमाया तो देवराज चौहान को भी हिलते पाया। सबको होश आने लगा था। सबको होश आ गया था। देवराज चौहान के चेहरे पर शक की छाया मंडरा रही थी। नगीना उसके पास आ पहुँची थी। कैसे हैं आप? पास बैठते नगीना ने पूछा। कौन हो तुम? देवराज चौहान गंभीर था। मैं, नगीना हैरानी से कह उठी। मैं नगीना हूँ, आपने मुझे पहचाना नहीं? हमारी आखिरी मुलाकात याद है तुम्हें? पूछा देवराज चौहान ने। हम स्विट्ज़रलैंड होकर आए थे, उसके बाद आप अपने कामों में व्यस्त हो गए और मैं अपने बंगले पर चली गई। उस शाम आप और जगमोहन मेरे बंगले पर डिनर के लिए आ रहे थे कि मोना चौधरी वहाँ पहुँची। वो मुझे बेहोश करके साथ ले गई। उसके बाद देवराज चौहान के होठ बिछ गए। उसके बाद तो मुझे अब होश आया है। आप कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? देवराज चौहान लहरों की आवाज़ स्पष्ट सुन रहा था। तो तुम मेरे बंगले पर नहीं आई? नहीं, मैं कैसे आ सकती थी? ओह, तो वो तुम्हारा नकली रूप था जो मेरे पास आया। वो कालचक्र की चाल थी, परंतु जगमोहन? क्या जगमोहन? जगमोहन ने मुझे बेहोश किया था सिर पर डंडा मारकर। नहीं, ये सच है, और अब मुझे होश। देवराज चौहान कहता कहता ठिठका। जगमोहन इसी तरफ़ आ रहा था। होश आ गया तुम्हें? पास बैठता जगमोहन क्या उठा। देवराज चौहान ने गंभीर तीखी नज़रों से जगमोहन को देखा। क्या हुआ? तुमने डंडे से मेरे सिर पर बहुत ज़बरदस्त वार किया था। कब? जगमोहन के होठों से निकला। बंगले पर। तुमने कॉफ़ी बनाई, एक प्याले में बेहोशी की दवा डाल दी। तुम मुझे बेहोश करना चाहते थे, परंतु गलती से वो प्याला नगीना की तरफ़ चला गया और नगीना बेहोश हो गई।
फिर ये तुम क्या कह रहे हो? क्यों, गलत क्या कहा? नगीना समझने वाले ढंग से दोनों को देख रही थी। मैं मैं तो सोहनलाल को लेने गया था। उसके बाद तुम वापस आए और मैं वापस कब आया? सोहनलाल के घर के बाहर ही तुम मुझे मिले और तुमने मुझे बेहोश कर दिया। मैं मिला? देवराज चौहान चौंका। जगमोहन और मखानी ने कोरा झूठ कहा था। हाँ तुम थे वो, परंतु अब सोचता हूँ कि वो तुम्हारा बहरूपी होगा जिसने मुझे बेहोश किया। उसके बाद मुझे अभी होश आया है और तुम ऐसी बातें कह रहे हो। ओ तो बंगले पर पहुँचने वाले तुम नहीं थे, वो मेरा बहरूप होगा। कालचक्र तब तेज गति से अपनी चालें चल रहा था। तब नगीना भी बंगले पर आई, जो कि कालचक्र की ही चाल थी। मैं धोखा खा गया। देवराज चौहान समझने वाले ढंग में क्या उठा। हम कालचक्र का मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। अब भी तो कालचक्र में फंसे पड़े हैं, जगमोहन ने कहा। कालचक्र में? हाँ, कालचक्र नहीं तो हम सबको यहाँ ला फेंका है। वो हमें झगड़ा करवा देना चाहता है ताकि हम पूर्व जन्म के सफ़र पर नहीं जा सकें, वहाँ जथूरा से ना टकरा सके। जथूरा ने अपनी भरपूर कोशिश की है मैं झगड़ा करवाने की। देवराज चौहान की निगाह कुछ कदमों ही दूरी पर मौजूद मोना चौधरी की तरफ उठी। इसका मतलब हम अब भी खतरे में हैं, देवराज चौहान बोला। तभी लक्ष्मण दास पास आ पहुंचा। देवराज चौहान मुझे बचा लो, नहीं तो मैं पागल हो जाऊंगा। तुम यहाँ कैसे? देवराज चौहान क्या उठा। पूछो मत, किस्मत की मार है। लक्ष्मण दास ने छिपी निगाहों से जगमोहन को देखा। मैं और सपन बंगले पर थे कि मोमो जिन हमें यहाँ उठाकर ले आया। हमें उससे बचा लो देवराज चौहान। मोमो जिन कहाँ है? तुम लोगों के होश आने तक तो यहीं था, उसके बाद पता नहीं कहाँ चला गया। लक्ष्मण दास ने इधर उधर देखा। तो मैं वो यहाँ क्यों लाया? कहता है कि तुम्हारी और मोना चौधरी की लड़ाई करवानी है, एक को मार देना है। मार देना है मतलब कि झगड़ा करवा कर मरवा देना है। जगमोहन और मखानी क्या उठा। चिंता मत करो, मोमो जिन हमारे सामने आया तो उसे देख लेंगे। तुम लोगों को यहाँ पाकर मुझे तसल्ली मिली है, वरना घबराहट में ही मेरी जान निकल जाती। तभी देवराज चौहान ने सब पर निगाह मारी, फिर कह उठा, सोहनलाल कहीं नहीं है? सोहनलाल? जगमोहन ने नजर घुमाई। हाँ, वो नहीं दिखा। सब यहाँ है तो उसे भी यहीं होना चाहिए। देवराज चौहान ने कहा, उसका भी पूर्व जन्म से संबंध है। ये सब क्या हो रहा है, मुझे कुछ मुझे भी बताइए। नगीना क्या उठी। देवराज चौहान नगीना को सारा मामला बताने लगा। ये सब विस्तार से जानने के लिए पढ़ें अनिल मोहन का पूर्व प्रकाशित उपन्यास जथूरा। होश आने पर महाजन और पारसनाथ मोना चौधरी के पास पहुंच गए। मोना चौधरी ने मुस्कराकर पारसनाथ को देखा। अब तो तुम्हें विश्वास हो गया कि मैं ही असली मोना चौधरी हूँ। क्या करता, उस वक्त मैं ऐसा फंसा था कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तो जो जगमोहन मेरे से टकराया, महाजन बोला, वो जगमोहन नहीं था। नहीं, वो कालचक्र का भेजा जगमोहन का बहरूप था, मोना चौधरी ने कहा। यह कालचक्र आखिर है क्या? जथूरा का भेजा कोई खतरनाक तमाशा है जिसने हमें पागल बनाकर रख दिया है। मोना चौधरी के दांत बिछ गए। हम सबको कालचक्र ने नचा रखा है कि हम आपस में उलझ कर रह जाएं।
पूर्व जन्म की यात्रा न कर सके। परंतु हमने सोचा ही कब था पूर्व जन्म की यात्रा करने के लिए? हमने नहीं सोचा, परंतु जथूरा ने अपनी शक्तियों से जान लिया होगा कि हमारा, हमारे द्वारा पूर्व जन्म की यात्रा संभव हो सकती है। उधर जगमोहन को जथूरा द्वारा रचे गए हादसों का पूर्वाभास होने लगा, ताकि वह हादसों को रोककर जथूरा को मात दे सके। लेकिन जथूरा ताकतवर निकला। उसने काल चक्र हम पर फेंका और नतीजतन हम सब अब यहाँ इस अनजानी जगह पर पहुँच गए। कालचक्र ने हमें एक एक करके यहाँ पहुँचा दिया। ऐसा उसने क्यों किया? वो हमें झगड़ा करवाना चाहता है। वो चाहता है कि मैं या देवराज चौहान कोई एक खत्म हो जाए। जगमोहन के पास जथूरा का खास आदमी POTEBABA बात करने आता है। POTEBABA ने जगमोहन को बताया कि देवराज चौहान या मुझमें से एक को खत्म हो जाएगा तो जथूरा को डर नहीं रहेगा कि हम उसे नुकसान पहुँचा सकते हैं। मोना चौधरी गंभीर स्वर में बोली, अब इस बात का ध्यान रखना कि बेशक कुछ भी हो जाए, हमने देवराज चौहान उसके साथियों से झगड़ा नहीं करना है। इस तरह हम जथूरा को मात दे सकते हैं। उसने हमें एक जगह इसलिए इकट्ठा किया है कि हम में झगड़ा हो जाए। माना कि हम झगड़ा नहीं करते, पारसनाथ गंभीर स्वर में बोला, परंतु यहाँ हम क्या करेंगे क्या? कालचक्र में आराम से नहीं रहने देगा। जथूरा कोई नई चाल चलेगा हमें परेशान करने को। पहले हमें ये देखना है कि हम कहाँ पर हैं। आसपास समुद्र है, लहरों के टकराने की आवाज़ें आ रही हैं, महाजन क्या उठा। देखते हैं, कहने के साथ ही मोना चौधरी उठ खड़ी हुई। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा भी यहीं हैं। उन्होंने तुम में और देवराज चौहान में झगड़ा करवाने की चेष्टा की थी। तब तो वो सारा इल्ज़ाम किसी मोमोजिन पर थोप रहे थे। मैं समझ नहीं पाया कि दोनों यहाँ क्यों हैं, महाजन बोला। इनके यहाँ होने का मतलब है कि मोमोजिन भी पास ही होगा, मोना चौधरी बोली। फिर तो ये वही करेंगे जो मोमोजिन चाहेगा, पारसनाथ बोला। हमें इनसे सतर्क रहना होगा। देवराज चौहान से बात की जाए, महाजन बोला। चलो उसके पास चलते हैं, इन हालातों में हमें एक रहना चाहिए। वो तीनों देवराज चौहान के पास पहुँचे। देवराज चौहान, जगमोहन और नगीना की निगाह उन पर टिक गई थी। अब तो तुम्हें पूरी तरह समझ आ गया होगा देवराज चौहान की ये सब हमें झगड़ा करवाने के लिए किया जा रहा है, मोना चौधरी ने कहा। कम से कम मुझे तो यही महसूस हुआ है। मैं ये बात पहले ही समझ रहा था, देवराज चौहान ने कहा। हमें किसी भी हाल में आपस में झगड़ा नहीं करना है। जथूरा जो भी है वो तुम्हें या मुझे हम में से एक को मारना चाहता है, ताकि हम में से कोई उस स्थिति में पूर्व जन्म में प्रवेश कर जाए तो उसका नुकसान न कर सके। मुझे पेशी राम फ़कीर बाबा की बात याद आती है कि हम दोनों के ग्रह जब इकट्ठे होकर राह पर चलेंगे तो कोई हमारा मुकाबला नहीं कर सकेगा। यही वजह है कि जतूरा हम में से एक को मारना चाहता है। मोना चौधरी का स्वर गंभीर था। तुम ठीक कहती हो, इसी इस वक्ती तौर पर हमें एक होकर रहना है, देवराज चौहान बोला। तभी जगमोहन क्या उठा, अब हमें यह जानना है कि यहाँ पर जतूरा क्या चाहता है हमसे। वो ज़रूर कुछ करेगा, महाजन बोला, जल्दी ही करेगा, हमें सतर्क रहना होगा। ये जगह कौन सी है, नगीना ने पूछा। यही हम जानने की चेष्टा में जाने लगे हैं, पारसनाथ ने कहा। मैं भी तुम लोगों के साथ चलता हूँ, जगमोहन उठ खड़ा हुआ। हम लोगों के साथ की अपेक्षा अलग हो जाओ दूसरी दिशा में, मोना चौधरी बोली। महाजन को अपने साथ ले जाओ, हम जहाँ भी होंगे एक घंटे बाद वापस आ जाएंगे। ठीक है महाजन, तुम मेरे साथ चलो, जगमोहन ने कहा। मोना चौधरी ने कुछ दूर बैठे बाके और रुस्तम राव को देखकर कहा, सोहनलाल का यहाँ होना उलझन वाली बात है, वो भी पूर्व जन्म का है, बाकी सब इधर हैं।
शायद वो आ जाए या पासी में बेहोश हो गई, जगमोहन ने कहा। मोना चौधरी ने कुछ नहीं कहा और पारसनाथ के साथ एक तरफ़ बढ़ गई। जगमोहन भी महाजन के साथ दूसरी दिशा में बढ़ गया। तभी नगीना क्या उठी। इस वक्त तो मोना चौधरी बहुत प्यार से बात कर रही है। हम सब खतरे में हैं, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। छोरे, बांकेलाल राठौर क्या उठा। यो मुन्नो चौधरी तो मारे देवराज चौहान के पटावे लागे हो। कोई फ़ायदा नहीं होइला बाप। क्यों? नगीना दीदी पास में होइला। यो काल चक्रो ने मारे को इधर ला पटको। जगमोहनो मारो को बेहोश करो हो। वो जगमोहन का नकली रूप होइला बाप। हम जथूरे को वट दियो, वो मारे सामने पड़ो तो। ये, यही तो मुसीबत होइला बाप कि जतूरा अभी तक किसी को नहीं देखेला। डरपोको होवे वो, जो अभी तक छिपो होवे। बाकी जगमोहन को महाजन के साथ दूर जाता देखकर क्या उठा। मारे को तो अभी भी जगमोहनों पर शक होवे। नकली रूप लागे हो मन्नो को, क्योंकि बंगले पर वो तेरे को बेहोश करेला बाप। वो बात ना कर छोरे, मारे को गुस्सो चढ़ जावे। आप उनकी खोपड़ी में, खोपड़ी पर भी जगमोहन ने स्टूल मारेला बाप, पर वो जगमोहन ना होवे। यो घाट कोपरो वाले इधर का करो। वो लक्ष्मण दास सपन चड्ढा होइला। एक देवराज चौहान को जानता और दूसरा यो इधरों के मरो। तभी दूर बैठी नगीना ऊँचे स्वर में कह उठी, तुम दोनों हमारे पास क्यों नहीं आ जाते? आते हैं बहनों। बांकेलाल राठौर ने कहा, हम भी आवे हैं। बांकेलाल राठौर और रुस्तम राव की नज़रें मिली। छोरे, हम सबो ही खतरों में हुए। सच कहला बाप, वो जथूरो, जो जथूरो और उसो को कालचक्र मारा पीछा ना छोड़े हो। परफेक्ट कहला बाप। इब का करो हम? तुम कहो बाप, तुम्हारी मुछेला है, तुम बड़ा होएला मेरे से। मूछे थारी नाकों के नीचे फिट कर दो हम। क्यों बच्चे को बाप बनाएला बाप? मारे को इधरो इस वास्ते लायो कालचक्र के इधरो हम बच ना पायो। राइट कहला बाप। हम देखो कि हम किधरो होवे, यो जगह किधरो की होवे। मोना चौधरी जगमोहन यही देखने वास्ते गईला बाप, उनका इंतज़ार करेला। बांकेलाल राठौर ने लक्ष्मण दास को देखा जो सपन चड्ढा के पास बैठा था। दोनों इधर उधर देख रहे थे। बाकी ने दोनों को इशारे से पास बुलाया। वो आ पहुँचे। तुम कौन से खेतों की मूली होवे? मूलो? सपन चड्ढा हड़बड़ाया। पंजाबों को खेतों के हरियाणा, यूपी, महाराष्ट्र, गुजरात किधरों का बीजो होवे? ये क्या कह रहा है? सपन चड्ढा ने लक्ष्मण दास से कहा, ये हमारा परिचय पूछ रहा है। ये तो मूलों के बारे में पूछ। अब हमारी यही इज़्ज़त रह गई है। मोमो जिन्ने में कुत्ता बनाकर रख दिया है। लक्ष्मण दास ने गहरी सांस ली। वो है किधर? दोनों की निगाह घूमी, परंतु मोमो जिन कहीं न दिखा। वो पास ही कहीं पर होगा, बहुत हरामी है साला। सपन चड्ढा क्या उठा। हम थारो बारे में पूछो हो कि कौन खेतों की मूली? महाराष्ट्र, मुंबई के खेतों में हम रहते हैं। हम भी मुंबईया, मुंबईयों के खेतों में ही पलो हो, पर थारी डाल कबो ना देखो। लक्ष्मण दास सपन चड्ढा की नज़रें फिर मिली। ये क्या कहता है, मुझे समझ नहीं आती। सपन चड्ढा क्या उठा, तू चुप रहे, मैं बात करूँगा। थारे को इधरों कौन लाया हो?
मोमो जिन, वो कौन हुए? जिन है वो, किधर है वो? पता नहीं, हमें यहाँ छोड़कर वो कहीं चला गया है। वो जब वापस लौटो, तुम्हारे को बतायो, हम उसी को वट दो ठीक है। लक्ष्मण दास और सपन चड्ढा उन दोनों से दूर हट गए। लक्ष्मण, बोल, क्यों ना हम देवराज चौहान को बता दें कि जगमोहन असली जगमोहन नहीं, कालचक्र का हिस्सा है? ऐसे मत सोच, लक्ष्मण दास बेचैन हुआ। क्यों? पता नहीं क्या मामला है, कहीं हम ही ना रगड़े जाएँ, लक्ष्मण दास बोला। वो नकली जगमोहन पास रहकर देवराज चौहान को रगड़ देगा। देवराज चौहान उस पर भरोसा कर रहा है। जल्दी मत कर, सोचने दे। मोमो जिन को मत भूल, वो हमारे आसपास ही है। उसकी इच्छाएँ वापस आ गई हैं। इस वजह से वो कमज़ोर पड़ने लगा, परंतु उसे हम पर गुस्सा आ गया तो हमारा काम तमाम कर देगा। मैं तो कहता हूँ देवराज चौहान को जगमोहन के बारे में बता दें। जल्दी मत कर, सही वक्त आने दे, ज़रूर बताएँगे। ये बात देवराज चौहान को लक्ष्मण दास ने धीमे स्वर में कहा। सूर्य पश्चिम की तरफ़ सरक चुका था। मोना चौधरी, पारसनाथ, जगमोहन और महाजन को गए दो घंटे से ज़्यादा हो गए थे, परंतु वे अभी तक लौटे ना थे। अगले दो घंटों में अंधेरा हो जाना था, परंतु उनका इंतज़ार अब और न किया जा सकता था। ज़ाहिर था कि अब उन्हें ढूँढने जाना था कि वो वापस क्यों नहीं लौटे। सपन चड्ढा ने धीमे स्वर में लक्ष्मण दास से कहा, मुझे तो गड़बड़ लग रही है। क्या जगमोहन बने मखानी नहीं कोई गड़बड़ की होगी, तभी वो वापस नहीं लौटे? चुप कर, मेरी मान तो देवराज चौहान को बता दे कि जगमोहन जगमोहन नहीं, कालचक्र का हिस्सा मखानी है। मेरे कहने से वो क्या मान जाएगा? सतर्क तो हो जाएगा, उसके दिमाग में शक तो आ जाएगा। सपन चड्ढा बोला, मेरे ख्याल में तो इस उलझे मामले में हमारा चुप रहना ही अच्छा है। सपन चड्ढा ने कुछ दूर बैठे देवराज चौहान को देखा। यहाँ कोई भी हमारा सगा नहीं है। मोमो जिन ने जाने किस मुसीबत पर फंसा दिया हमें। मुझे मौका लगा मुझे मौका लगा तो मैं मोमो जिन की गर्दन मरोड़ दूँगा। यह आसान नहीं है, साला नज़र भी तो नहीं आता कि कहाँ मर गया। उन चारों को गए काफ़ी देर हो गई है, देवराज चौहान बोला। एक दो घंटे में अंधेरा हो जाएगा, उन्हें ढूँढने जाना होगा। क्या पता वो किधर होला बाप, रुस्तम राव ने कहा। वो दो दो में बटे अलग अलग दिशाओं में गए हैं, किसी एक पार्टी को तो वापस आना चाहिए, नगीना बोली। हम ढूंढो उन्हों को, चलो। बांकेलाल राठौर उठ खड़ा हुआ, बाकी तीनों भी उठे। हम अलग अलग होकर उन्हें, नगीना ने कहना चाहा। नहीं, हम एक साथ ही उन्हें ढूंढेंगे, देवराज चौहान बोला। उनके वापस न लौटने से जाहिर है कि यहाँ खतरे हो सकते हैं। जैसी तुम्हारी मर्जी बाप। बांकेलाल राठौर ऊँचे स्वर में लक्ष्मण और सपन चड्ढा से कह उठा, तुम भी हमारे साथ चलो। किधर? सपन चड्ढा और लक्ष्मण उठकर फौरन पास आ पहुँचे। उन सबों को ढूँढने के वास्ते वो लौटे ना अभी तक। हाँ हाँ, हम चलने को तैयार है, लक्ष्मण दास कह उठा। मारे को समझ ना आवे कि तुम दोनों इधरों क्यों आए हो, तुम तो पूर्व जन्मों के ना होवे। वो मोमो जिन हमें यहाँ लाया है, सपन चड्ढा बोला। हम हम तो आना ही नहीं चाहते थे यहाँ। तभी नगीना बोली, हमारे जाते ही वे लोग वापस लौट आए तो? दीदी ठीक कहेला है, आप उनमें से कोई इधर ही टिकेला।
देवराज चौहान की निगाह सपन चड्ढा और लक्ष्मण दास पर गई। तुम दोनों यहीं रहो, देवराज चौहान बोला। वो लोग यहाँ आ जाएँ तो उन्हें यहीं रोके रखना, हम यहीं पर लौटेंगे। ठीक है। देवराज चौहान, नगीना और रुस्तम राव वहाँ से आगे बढ़ गए। कितनी सुनसान जगह है, सपन चड्ढा बोला। लेकिन अच्छी जगह है, यहाँ पर वो देख, हरामी आ गया, सपन चड्ढा ने कहा। लक्ष्मण दास की निगाह घूमी। चंद कदमों के फासले पर चार फुट का मोमो जिन खड़ा था। तू मरता क्यों नहीं? लक्ष्मण दास गुस्से में कह उठा। ऐसा मत कहो, जिन की मौत नहीं होती, वो पास आते ही कह उठा। जिनको सिर्फ़ बोतल में बंद किया जा सकता है। मुझे पता कि तेरे को बोतल में कैसे बंद। फालतू की बातें मत करो। मोमो जिन पेट पर हाथ फेरता कह उठा। मुझे भूख लगी है। पत्थर खा ले, सपन चड्ढा चिड़कर बोला चिड़कर बोला। इसके अलावा तुम्हें कुछ भी खाने को नहीं मिलेगा। तुम नाराज़ क्यों हो मुझसे? हमें यहाँ क्यों लाए? मजबूरी थी। ना लाता तो जतूरा के सेवक जान जाते कि मुझमें इच्छाएँ जाग गई हैं। हम तो फंस गए। एक बार मैं सोबरा के पास पहुँच जाऊँ, फिर सब ठीक हो जाएगा। अभी चल। कहाँ? सोबरा के पास। अभी नहीं जा सकता। हालात बहुत बिगड़ चुके हैं। क्या मतलब? मखानी कालचक्र के लिए काम कर रहा है। तुम क्या समझते हो कि उनमें से कोई वापस लौटेगा? नहीं लौटेगा? नहीं। मोमोजिन ने इनकार में सिर हिलाया। वो सब मुसीबत में पड़ते जा रहे हैं। कैसे? मैं देख आया हूँ। यहाँ कालचक्र की बसाई बस्ती है। यहाँ आने वाले को वहीं पर उस बस्ती में ही फंसना है। कालचक्र की कोशिश होगी कि वहाँ देवा और मिन्नों में झगड़ा करा दे। मोमोजिन बोला, एक की जान खत्म हो जाए। ये तो बुरा होगा। मखानी उन सबको फंसाता जा रहा है उस बस्ती में। परंतु वो सवाल मत करो, मेरी कहो, मेरी सुनो। मैं तुम्हें समझाता हूँ कि तुम दोनों ने उस बस्ती में जाकर क्या करना है। बोलो, मोमोजिन बताने लगा, जिसे सुनकर दोनों असहमत दिखे। हम ये नहीं करेंगे, हम। इसी में तुम्हारा और मेरा भला है, वरना जथूरा के सेवा समझ जाएँगे कि मोमोजिन ठीक से काम नहीं कर रहा। तुम फ़िक्र मत करो, तब मैं कोई चेष्टा करूँगा कि हालात ज़्यादा ना बिगड़ें। मोमोजिन बोला, मखानी को वहाँ कमला रानी मिल गई होगी। तब तो दोनों और भी खतरनाक हो जाएँगे। मुझे कुछ करना होगा, परंतु तुम वही करना जो मैंने कहा है। हमारा ऐसा करना ज़रूरी है? हाँ तुम दोनों मेरी कही बात पर चलोगे तो कालचक्र में दर्ज हो जाएगा कि मोमो जिनका काम ठीक से चल रहा है। इसी की आड़ लेकर तो मैं हालातों को ठीक करने की चेष्टा करूँगा कि कोई मुझ पर शक ना कर सके। उस बस्ती तक तुम हमें ले चलो। कुछ देर रुको, पहले उन सबको यहाँ वहाँ फंस लेने दो। यहाँ हम किस तरफ़ जा रहे हैं? महाजन क्या उठा। जगमोहन महाजन के साथ टापू पर एक दिशा में बढ़ता जा रहा था। टापू का ज़्यादा हिस्सा हम देख लें तो ठीक रहेगा, जगमोहन ने कहा। लेकिन इस तरफ़ तो टापू का जंगल गहरा होता जा रहा है, महाजन ने कहा। हमें दूसरी दिशा में देखना चाहिए। उधर मोना चौधरी और पारसनाथ देख रहे हैं। हमें घंटे भर में वापस भी लौटना था, घंटा बीत चुका है, महाजन ने कहा। तुम आगे बढ़ने से कतरा क्यों रहे हो? तुम तो ऐसे आगे बढ़ लो जैसे जानते हो कि कहाँ जाना है। जगमोहन मुस्कुरा पड़ा। शायद जानता हूँ। क्या मतलब? महाजन ने जगमोहन को देखा। चलते रहो, अभी पता चल जाएगा। जगमोहन बराबर मुस्कुरा रहा था। तुम अजीब सी बातें कर रहे हो जगमोहन। तभी जगमोहन के कानों में शौरी की फुसफुसाहट गूंजी। थोड़ा सा आगे और जाना है मखानी, वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। चलते चलते जगमोहन और मखानी ने सिर हिला दिया। कितनी अजीब जगह है, महाजन बोला। पक्षी या जानवर भी नज़र नहीं आ रहा। मैं भी यही सोच रहा हूँ। महाजन एकाएक ठिठका, मकानी भी रुका।
क्या हुआ? बस, अब हमें वापस चलना चाहिए, महाजन ने कहा। इतना आगे आ गए तो कुछ आगे और देख लेते हैं, मखानी ने आगे बढ़ने का उपक्रम किया। ये टापू खाली है, कोई यहाँ होता था तो हमें अब तक आवाज़ हो चुका होता। जब आगे जाने में मुझे ऐतराज़ नहीं तो तुम क्यों कतरा रहे हो? हमें वापस भी पहुँचना। आओ भी। मखानी महाजन की कलाई पकड़कर आगे बढ़ गया। अभी पलटकर वापस चलते हैं। महाजन अनमने मन से मखानी के साथ चल पड़ा। जाने क्यों उसे इस वक्त जगमोहन का व्यवहार अजीब सा लग रहा था। वो एक ही दिशा में आगे बढ़ता जा रहा था। दिशा का रास्ता उसने एक बार भी नहीं बदला था, जैसे कि वो कहीं पहुंचना चाहता हो और रास्ता उसे अच्छी तरह मालूम हो। जल्दी ही महाजन का अंदेशा सही हो गया। उन्हें आवाज़ें सी सुनाई देने लगी। ये क्या? महाजन के होठों से निकला। बस्ती लगती है, जंगली बस्ती, ऐसा ही कुछ। हमें सतर्क रहना होगा, वो हमें देखते ही मार सकते हैं, महाजन ने कहा। परवाह मत करो, वो हमें कुछ नहीं कहेंगे, मैं उन्हें जानता हूँ, मखानी मुस्कुरा कर बोला। जानते हो? चलते चलते महाजन ने हैरानी से उसे देखा। क्या तुम यहाँ पहले भी आए हो? बस्ती में पहुंचकर तुम सब समझ जाओगे, तुम्हारे सवालों का जवाब तुम्हें मिल जाएगा। तुम इस वक्त बहुत अजीब बातें कर रहे हो। तभी सामने जंगल में बनी बस्ती नजर आने लगी। जंगल का बहुत बड़ा हिस्सा जैसे काट कर साफ कर दिया गया था। वहाँ झोपड़ियाँ बनी हुई थी, काले काले लोग आते जाते नजर आ रहे थे। किसी ने पूरे कपड़े पहने थे तो किसी ने अधूरे। एक तरफ से बच्चों के खेलने का शोर सुनाई दे रहा था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं POTEBABA के तीसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।